अगर आप एक गुब्बारे को फुलाते जाएँ, फुलाते जाएँ, फुलाते जाएँ और उसका मैक्सिमम सबसे ज़्यादा बड़ा साइज़ आ जाए और फिर भी और फुलाते जाएँ, फुलाते जाएँ, एक समय क्या होगा कि वो गुब्बारा बड़े बैंग के साथ, बड़ी आवाज़ के साथ फूट जाएगा, धमाका सा हो जाएगा। और यदि आप उस गुब्बारे को फुला के रखें और उसमें थोड़ा सा एक सेफ्टी पिन चुभा दें तो भी वो गुब्बारा फट जाएगा। घमंड, अभिमान, अहंकार कुछ ऐसा ही होता है जो कभी-कभी हमारे जीवनों में और विशेष करके विश्वासियों के जीवन में आ जाता है। परमेश्वर चाहता है कि हम अहंकारी नहीं, घमंडी नहीं, अभिमानी नहीं, किंतु हम विनम्र बने। जी हाँ, the concept of humility, concept of humility या विनम्रता। आज मैं आपके सामने इसी एक विशेष गुणवत्ता के बारे में बताने की कोशिश करूँगा कि किस प्रकार से परमेश्वर आपसे और मुझसे चाहता है कि हम अपने दैनिक जीवन में, मसीही जीवन में विनम्रता से अपने आप को संवारें, विनम्र बने, दीन बने, नम्रता हम अपने आप में अपनाएँ। सो आइए आज हम देखते हैं। सबसे पहले मैं इसकी परिभाषा आपके सामने रख दूँ और फिर उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। मैं आपको ये बताना माँगता हूँ कि ये एपिसोड दो भागों में है। तो आज जो मैं आपके सामने बोल रहा हूँ वो पहला एपिसोड है। इसके बाद जो दूसरा एपिसोड आएगा ये इसका कंटिन्यूएशन लगातार दूसरे भाग में आएगा, तो आप दूसरा भाग भी इसके साथ ही साथ सुनिए, विनम्रता के बारे में, दीनता के बारे में, नम्रता के बारे में। सो आइए देखते हैं इसकी क्या परिभाषा हो सकती है। हालाँकि हो सकता है कि आपके जीवन में आपने कई परिभाषा सुनी होगी, लेकिन मैं एक अच्छी सी परिभाषा जो आपके परिभाषा से या सोच विचार से शायद मिलती जुलती हो। विनम्रता वो गुणवत्ता है जो अपनी महत्वता से बिल्कुल स्वतंत्र होकर परमेश्वर के प्रति पूर्ण समर्पण और दूसरों के प्रति पूरी निष्ठा के साथ एक सकारात्मक सोच, एक सकारात्मक मानसिकता रखता हो। मैं फिर से आपके लिए पढ़ूँगा। विनम्रता वो गुणवत्ता है जो हम अपनी महत्वता से बिल्कुल स्वतंत्र होकर परमेश्वर के प्रति पूर्ण समर्पण और दूसरों के प्रति पूर्ण पूर्ण निष्ठा के साथ एक सकारात्मक सोच रखना, एक सकारात्मक मानसिकता रखना, इसको हम कहेंगे द डेफिनेशन ऑफ ह्यूमिलिटी, विनम्रता की परिभाषा, दीनता की परिभाषा। ये जो शब्द आया है इंग्लिश में ह्यूमिलिटी, ये एक लैटिन शब्द से आया है ह्यूमस। उसका मतलब है कि इस प्रकार का सॉइल, इस प्रकार की ज़मीन जो मरे हुए कीड़े मकोड़ों से और आ, जो आ, हम पेड़ के जो पत्ते सड़ते हैं, डालियाँ सड़ती हैं, उनसे जो मिल करके आ, बनता है मट्टी, उसको ह्यूमस कहते हैं। और उसी से हमारा शब्द आया है ह्यूमिलिटी। और ये बहुत ज़रूरी है एक अच्छे पेड़ को बढ़ाने के लिए इस प्रकार की मिट्टी या खाद हम दें। अच्छा, इसी विनम्रता का उल्टा आता है जो मैंने शुरुआत में कहा, प्राइड, अहंकार, अभिमान, घमंड, जो स्वाभाविक रूप से हमारे जीवन में आता रहता है। मेरे जीवन में कई बार आया और आपको पता है कि यही वो पाप था, यही वो ईविल था, बुरी बात थी, पाप था। सब पापों का आधार या बेसिक रूट जिसे हम कहते हैं वो है अहंकार, अभिमान, घमंड। अब देखिए ना, कौन था इसका आविष्कारक? <laughs> कौन, किसने इसको शुरुआत दिया? जी हाँ, शायद आपने सोच लिया होगा। इसकी शुरुआत हुई लूसीफर, उस शैतान से जो अपने आप को बहुत फुलाया, हम्म? और उसने कहा कि मेरे बराबर तो कोई है ही नहीं, अपने आप को बहुत ऊंचा किया। उसने यहां तक परमेश्वर किया कि परमेश्वर को चुनौती दे डाला, मैं उससे भी बढ़कर हूं। और इसने अपने आप को बहुत ज्यादा बढ़ा करके फुला दिया। और आप जानते हैं कि मैंने शुरू में जो गुब्बारे का, बलून का जो एग्जाम्पल दिया था, फूलता गया, फूलता गया और एक समय आया गया कि वो फट कर नष्ट हो जाता है। इसी के बारे में शुरुआत जो हुई है उसके बारे में हम पढ़ते हैं यशायाह की किताब। यशायाह जो है पुराने नियम में पाया जाता है, उसकी किताब को मैं आपके लिए पढ़ूंगा। यशायाह नबी की किताब और उसका चौदह अध्याय, यशायाह उसका चौदह अध्याय और उसकी बारह से पंद्रह पद ध्यान से सुनिए। उसकी चौदह अध्याय और उसका बारहवां पद से हम पढ़ेंगे। सुनिए परमेश्वर का वचन क्या कहता है। हे भोर के चमकने वाले तारे, तू कैसे आकाश से नीचे गिर पड़ा? तू तो जाति जाति को हरा देता था, तू अब कैसे काटकर भूमि पर गिराया गया? तू मन में कहता था मैं स्वर्ग पर चढ़ूँगा। यह हुआ साहब फूलना, अहंकार, घमंड शुरुआत। मैं स्वर्ग पर चढ़ूँगा, मैं अपने सिंहासन को स्वर्ग के तारागण से अधिक ऊँचा करूँगा और उत्तर दिशा की छोर पर सभा के पर्वत पर विराजूंगा। मैं मेघों से भी ऊँचे ऊँचे स्थानों के ऊपर चढ़ूँगा, मैं परम प्रधान के तुल्य हो जाऊँगा। परम प्रधान मतलब परमेश्वर के बराबर हो जाऊँगा। परंतु तू अधोलोक में उस गड्ढे की तह तक उतारा जाएगा। और फिर उसके बाद लिखा हुआ है दूसरी जगह पर, उसको फिर परमेश्वर ने नीचे गिरा दिया। जी हाँ, एक समय आता है वो घमंड फूलता चला जाता है और वो फट जाता है और नष्ट हो जाता है। ये तो हुई घमंड की बात, लेकिन हमारा जो आज का विषय है वो दीनता है। दीनता के बारे में है, विनम्रता के बारे में है, नम्रता के बारे में, जो परमेश्वर आपके जीवन से, मेरे जीवन से, विशेष करके जो मसीही विश्वासी हैं उनके जीवन से वो चाहता है। क्योंकि जब विनम्रता आती है तो परमेश्वर की आशीषें भी इनके साथ आ जाती है। अब आइए इसी को ध्यान में रखते हुए हमारा जो हीरो है, हमारा जो बॉस है प्रभु यीशु मसीह, उसके बारे में देखें कि किस प्रकार से वो एक एग्जाम्पल था आपके लिए और मेरे लिए, हम मेरे जीवन के लिए, आपके जीवन के लिए, पूरी मानव जाति के लिए वो एक आदर्श था और एग्जाम्पल था। हम उसी के बारे में थोड़ा देखेंगे कि उसी ने कहा नम्र बनो, है ना, क्योंकि मैं खुद नम्र हूं, विनम्र हूं, दीन हूं, है कि नहीं? तो हम उसके बारे में देखेंगे। अगर आप निकालेंगे, अगर आपके पास बाइबल है तो आप देखिए क्या लिखा, मत्ती रचित सुसमाचार उसका ग्यारह अध्याय, मत्ती उसका ग्यारह अध्याय और उनतीस पद, सुनिए क्या लिखा हुआ है। परमेश्वर का वचन सटीक, बहुत अच्छा और हमारे दिन पर दिन आशीष देने वाला वचन है। लिखा हुआ यहाँ पर, मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो, हम्म, और मुझसे सीखो। क्या सीखो जी? क्योंकि मैं नम्र और मन में दीन हूँ, और तुम अपने मन में क्या पाओगे? विश्राम पाओगे। मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो और मुझसे सीखो, क्योंकि मैं नम्र और मन में दीन हूँ, और तुम अपने मन में विश्राम पाओगे। मत्ती उसका ग्यारह उनतीस। और अगर हम देखें तो प्रभु यीशु मसीह ने न सिर्फ उसने कहा कि मैं नम्र और दीन हूं, उसने करके भी दिखाया आदर्श के रूप में। जब पकड़वाने जाने से पहले प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों के साथ जब आखिरी भोज किया, उसने मालूम क्या किया? उसने बर्तन में पानी भरा और फिर सबके पांव धोने लगा और पांव को धो करके उन्हें अपने तौलिए से पोंछने लगा। आपने कभी सुना ऐसा व्यक्ति? आजकल तो बड़े-बड़े जो गुरु जो होते हैं, लोग उनके पाँव के, पाँव को धो करके उनके पान धुले हुए पानी को पीते हैं। ये हमारा प्रभु यीशु मसीह उल्टा किया। उसने बोला मैं तुम्हारा गुरु होकर के तुम्हारे पाँव धोए, विनम्र हुआ, दीन हुआ। आप समझिए कि एक सृष्टिकर्ता जो है प्रभु यीशु मसीह, वो सृष्टि की सेवा कर रहा है। क्या बात है, क्या बात है। और यही बात हम देखते हैं उसने अपर, अपने ऊपर लिया। फिर उसने कहा, जैसा आज मैंने तुम्हारे साथ किया, तुम भी एक दूसरे के साथ ऐसा ही किया करो। सिर्फ बोलना नहीं है कि विनम्र बनो, विनम्र बनो और खुद घमंड से घूम रहे हैं, अहंकारी बन के घूम रहे हैं। ये हो सकता है कई बार प्रचारक खूब बोलता है जोर जोर से, लेकिन उसी बात को कई लोग, सब लोग नहीं, कई लोग उसको करते ही नहीं है। परमेश्वर करे कि जब मैं ये शेयर कर रहा हूं आपके साथ, मैं खुद इस बात को अपने जीवन में कंटिन्यूली सीखूं। सो हम देखते हैं उसने सिर्फ ना बोला, उसने बोला तो कि मैं नम्र और दीन हूं, लेकिन उसने करके दिखाया चेलों के साथ। और सबसे बड़ी बात जो उसने किया, एक विनम्रता और नम्रता और दीनता की बात, कि उसने अपने आप को जीरो बना दिया साहब क्रूस की मृत्यु सह करके। मैं आपके लिए पढ़ूंगा फिलिपियों की पत्री, उसका दूसरा अध्याय पांच से नौ। फिलिपियों उसका दूसरा अध्याय पांच से नौ। सुनिए कि परमेश्वर का वचन क्या कहता है, और वैसे ही वो चाहता है कि हम भी बने। जैसा मसीह यीशु का स्वभाव था वैसा ही तुम्हारा भी स्वभाव हो, जिसने परमेश्वर के स्वरूप में होकर भी परमेश्वर के तुल्य होने को अपने वश में रखने की वस्तु न समझा। ये देखिए, परमेश्वर के स्वरूप में होकर भी उसने अपने आप को परमेश्वर के तुल्य होने को अपने वश में रखने की वस्तु न समझा, वरन अपने आप को ऐसा शून्य कर दिया, जीरो कर दिया और दास का रूप धारण किया और मनुष्यों की समानता में हो गया और मनुष्य के रूप में प्रकट होकर अपने आप को दीन किया, यहाँ तक आज्ञाकारी रहा कि मृत्यु, हाँ क्रूस की मृत्यु भी उसने सह ली। यह है विनम्रता का प्रतीक, यह है नम्रता का प्रतीक, यह है दीनता का रूप जो हम अगर देखते हैं न सिर्फ वाक्य में लेकिन व्यक्तित्व में, और वो व्यक्तित्व है हमारे प्रभु यीशु मसीह। उसने अपने आप को बलिदान के रूप में दे दिया, क्रूस पर चढ़ा चढ़ करके। कौन करेगा ऐसा साहब? कौन करेगा? नहीं करेगा। ये तो परमेश्वर का धन्यवाद हो कि जैसे शैतान ने घमंडी का रूप धारण करके उसको नीचे गिराया, प्रभु यीशु मसीह विनम्रता की रूप को धारण करके क्रूस की मृत्यु सह ली और उसके बाद वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। इस कारण परमेश्वर ने उसको अति महान भी कर दिया और जो उसको नाम दिया वो सब नामों में क्या है? श्रेष्ठ है। तो हम देखते हैं मेरे प्रियो कि यीशु मसीह हमारे लिए, मेरे लिए और आपके लिए क्या है? एक एग्जाम्पल है, एक उदाहरण है, एक आदर्श बन गया कि हम विनम्र बने रहें, हम दीन बन जाएं, हम अपनी महत्वता को छोड़ करके परमेश्वर की महत्वता, परमेश्वर पर पूर्ण रीति से निर्भर रहे, दूसरों के प्रति निष्ठा के साथ एक सकारात्मक सोच अपने मन में रखे, एक सकारात्मक मानसिकता अपने जीवन में रखे। यही विनम्रता है। जी हाँ, तो हम देखते हैं कि न सिर्फ वो एग्जाम्पल बना, लेकिन यीशु मसीह ने फिर क्या किया? आज्ञा भी दी कि जैसे मैं नम्र था, विनम्र था, वैसे ही तुम भी बनो। अपने चेलों से यही बात कही और आपसे और मुझसे भी यही बात करते हैं प्रभु यीशु मसीह। चलिए कुछ बातों को हम पढ़ लें जो उसने आज्ञा के रूप में आपको और मुझको दिया। पहला लिखा हुआ है मत्ती उसका पांच और पांच, मत्ती उसका पांचवा अध्याय और पांच पद। क्या लिखा हुआ है? धन्य है वे, ये धन्यवाद वाले वचन है। धन्य है वे जो नम्र है, दीन है, विनम्र है, हम्बल है, क्योंकि वे पृथ्वी के अधिकारी होंगे साहब। ये परमेश्वर की प्रॉमिस है, ये परमेश्वर की प्रतिज्ञा है। यदि हम आप और मैं पृथ्वी के अधिकारी होना मांगते हैं तो हमें नम्र बनना है साहब। है, पूरी विनम्रता के साथ हम प्रभु यीशु मसीह के पीछे चले। जो हमने डेफिनेशन, जो हमने परिभाषा आपके सामने रखा, उसी को ध्यान में रखते हुए हम आगे बढ़े हैं ना। अच्छा, एक जगह पे क्या लिखा हुआ है इसी का, मत्ती रचित सुसमाचार और उसका तेईस अध्याय बारह पद। मत्ती उसका तेईस अध्याय और उसका बारह पद क्या लिखा हुआ है? बहुत इंटरेस्टिंग चीज है जो जो सबके साथ, जो सबकी जगह, सब लोग नहीं सोचते इसके बारे में। ओके, तुम जो जो तुम में बड़ा हो, जो तुम में बड़ा हो वो तुम्हारा सेवक बने साहब। अच्छा जी, आप अपने आप को लीडर बोलते हैं, हैं? आप अपने आप को बड़ा मानते हैं, अधिकारी मानते हैं, तो लिखा हुआ है सेवक बन जाओ, वही है साहब। हैं? लीडर की निशानी, एक अधिकारी की निशानी क्या है? सेवक। आप देखते हैं कौन सेवक बनना माँगता है, कौन लीडर बनना माँगता है। ये तो लीडर की तो क्वालिफिकेशन यही है, है कि नहीं? एक बड़े होने की क्वालिफिकेशन ये है कि तुम अपने आप को छोटा करो। बारहवां पद यहां लिखा हुआ है, मत्ती तेईस बारह, जो कोई अपने आप को बड़ा बनाएगा वो छोटा किया जाएगा, और जो कोई अपने आप को छोटा बनाएगा वो बड़ा किया जाएगा। क्या बात है, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। ये है परमेश्वर का सटीक, बिल्कुल साफ वचन। जो अपने आप को बड़ा बनाने की सोचता है वो छोटा कर दिया जाएगा, और जो अपने आप को छोटा बनाएगा परमेश्वर उसको बड़ा करेगा। ये ये है विनम्रता। तो साहब, क्या हम विनम्र बनने के लिए तैयार हैं? क्या हम हम्बल बनने के लिए तैयार हैं? एक गुणवत्ता जो हम अपने जीवन में ले लें। एक जगह फिर लिखा हुआ है यूहन्ना तीन तीस में, बहुत इंटरेस्टिंग चीज लिखी हुई है। आ, देखते हैं यूहन्ना तीन तीसवां पद कहाँ गया ये? हाँ, यहाँ पर। और वहां पर हम देखते हैं कि आ, अवश्य है कि वो बढ़े और मैं घटूं। अवश्य है कि वो बढ़े और मैं घटूं। ये कौन बोल रहा है? यूहन्ना बोल रहा है। यूहन्ना बोल रहा है प्रभु यीशु मसीह को देखकर कि अवश्य है कि वो बढ़े। वो कौन बढ़े? प्रभु यीशु मसीह बढ़े, परमेश्वर बढ़े, और मैं घटूं। विनम्रता अपनी सोच में, अपने क्रियाकलापों में, अपने पूरे व्यक्तित्व में हम्बल, विनम्रता, दीनता, नम्रता, ये आपको और मुझको बहुत इसके बारे में सोचना है। अच्छा, एक जगह और क्या लिखा हुआ सुनिए, परमेश्वर का वचन बहुत सटीक है। पहला पतरस पांच छह, पहला पतरस, परमेश्वर का वचन कहता है कि कैसे हमें आपको और मुझको दीन बनना। पांच और उसका छठवां पद, इसलिए परमेश्वर के बलवंत हाथ के नीचे दीनता से रहो। कैसे रहो? दीनता से, जिससे वह तुम्हें उचित समय पर बढ़ाए। भाई, अगर हम दीन बनेंगे तो परमेश्वर हमें बढ़ाएगा। यदि हम विनम्र बने रहेंगे, परमेश्वर की आशीष हम पर बनी रहेगी। और इसी का पांच पांच भी मैं पढ़ लेता हूं क्योंकि बहुत जरूरी ये भी है। पांच और पांच। हे नवयुवकों, तुम भी वृद्ध पुरुषों के अधीन रहो, वरन तुम एक दूसरे, सब एक दूसरे के सेवा के लिए दीनता से अपनी कमर बांधे रहे, क्योंकि परमेश्वर अभिमानियों का विरोध करता है परंतु दीनों पर अनुग्रह करता है। मेरे प्रियो, हमने यही बात यहां पर देखी कि परमेश्वर की ये अपेक्षा है कि आप और मैं विश्वासी भाई बहन अपने सोच विचार में, अपने व्यक्तिगत जीवन में कार्यों के द्वारा हम विनम्रता पहने रहे, विनम्रता का कपड़ा पहने रहे अपने जीवन में। तभी परमेश्वर आपको और मुझको क्या करेगा? आशीष देगा ना। आ, जेम्स जेम्स के बारे में हम पढ़ते हैं, जेम्स याकूब की पत्री और उसका चार और छह पद क्या लिखा हुआ है? यहाँ पर लिखा हुआ है, वह तो और भी अनुग्रह देता है, इस कारण यह लिखा है, परमेश्वर अभिमानियों से विरोध करता है पर नम्रों पर अनुग्रह करता है। परमेश्वर आपकी और मेरी इसमें अगुवाई करे कि आज जो पहला भाग हमने देखा कि नम्रता क्या है, कैसे हम उसको आ, मतलब किस प्रकार से हम अपने जीवन में ला सकते हैं विनम्रता। प्रभु यीशु मसीह हमारा उदाहरण रहा है, हमारा आदर्श का कारण बना है। तो आइए हम जो उसके विश्वासी हैं, प्रभु यीशु मसीह के फॉलोअर्स हैं, हम भी अपने मास्टर के समान, अपने शिक्षक के समान, अपने परमेश्वर के समान विनम्र बने रहे। इसका दूसरा भाग आप सुनना न भूलें, जो एपिसोड नंबर दो में आएगा। परमेश्वर आपकी और मेरी इसमें अगुवाई करे।